ऐसा है, दिल्ली भारतीय जनता पार्टी का पुराना गढ़ रहा है।
पाँच सालों में आपने ऐसा क्या काम कर दिया कि अब आप लोग बहुत कॉन्फिडेंट हैं कि दिल्ली में इस बार आप लोग जीत जाएंगे?
अभी वर्तमान सरकार के बारे में जो लोगों की निराशा है, हताशा है, उसके लिए एकमात्र विकल्प भारतीय जनता पार्टी आज दिल्ली में है।
आपने आखिर में सुनील यादव को टिकट दे दी है, आपको लगता है कि भाजपा के पास चेहरों की कमी थी? आपके पास तो चेहरे ही नहीं थे नहीं दिल्ली पे खड़ा करने के लिए, तो आपने बलि का बकरा बनाया लास्ट में। सीएम चेहरे पर अभी भी सस्पेंस है, आप लोगों ने आखिर तक सीएम चेहरा डिक्लेयर नहीं किया।
सातों जब सांसद हम यहाँ पर जीतते हैं, तीनों मेयर हमारे हैं, तीनों एमसीडी भारतीय जनता पार्टी ने जीती है, तो मुझे नहीं लगता, हमारी तो केडर पार्टी है, कार्यकर्ताओं की कहाँ कमी।
दिल्ली के श्रवण कुमार भी हैं, तीर्थ यात्रा भी फ्री हो रही है, बसें भी फ्री कर दी गई है।
मैंने तो अभी तक 21 सभाओं में लोगों को हाथ ऊपर करके पूछा है कितने लोग तीर्थाटन करने के लिए जाके आए सरकारी माध्यम से, तो एक भी हाथ खड़ा नहीं होता है। ये सीए सीएए का माध्यम बनाकर केजरीवाल जी और उनके पार्टी ने जो रोल किया है वो दिल्ली वाले कभी भूल नहीं सकते।
सीधा सवाल है, सब्सिडी जारी रहेगी या बंद होगी? दिल्ली विधानसभा चुनावों में जीत के लिए भाजपा, Congress और आम आदमी पार्टी सहित दूसरे दल भी इस बार जोर आजमाइश कर रहे हैं। ऐसे में खुद को दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कहने वाली भाजपा की तैयारियां क्या है, इसी को लेकर आज हमारे स्टूडियो में हमारे खास मेहमान ShyamJaju जी मौजूद हैं। बातचीत करेंगे और जानेंगे कि दिल्ली की सत्तर सीटों को जीतने के लिए इस बार तैयारी किस तरह की की गई है। श्याम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
चुनाव पूरे उफान पर है, ऐसे में क्या देखते हैं दिल्ली का सियासी मिजाज क्या है?
ऐसा है, दिल्ली भारतीय जनता पार्टी का पुराना गढ़ रहा है। अभी अभी जो लोकसभा का चुनाव हुआ, सातों सीटें हम जीते। सत्तर विधानसभाओं में पैंसठ जगह पे हमें लीड मिला, पांच जगह पे Congress को मिला और आम आदमी पार्टी तीसरे नंबर पर थी। तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारा जिस प्रकार का केंद्र सरकार ने दिल्ली पर ध्यान दिया है, अभी वर्तमान सरकार के बारे में जो लोगों की निराशा है, हताशा है, उसके लिए एकमात्र विकल्प भारतीय जनता पार्टी आज दिल्ली में है और उसका अच्छा रिजल्ट हमारा इस दिल्ली के चुनाव में आएगा।
अपने अपने कैंडिडेट भी डिक्लेयर कर दिए हैं, क्या कहेंगे प्रत्याशियों को लेकर, कितने जिताऊ चेहरे मैदान में हैं?
हमारे पास उम्मीदवारों की संख्या, अपेक्षित उम्मीदवारों की संख्या इसलिए ज़्यादा थी कि जीतने की संभावना हमारे पार्टी की ज़्यादा है। सर्वसमावेशक इलेक्ट्रल मेरिट पे कार्यकर्ताओं का निष्ठा, लगन, कर्मठता और उसकी जीताऊ जीतने की क्षमता, इसके आधार पे हमने सत्तर के सत्तर विधानसभा में एक तीन सीटें हमने अपने मित्र पक्षों के लिए छोड़ी है, बाकी सिक्सटी सेवन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लड़ रही है।
आपने कहा जिताऊ चेहरे बहुत हैं, लेकिन लिस्ट पे अगर हम गौर फरमाते हैं तो हारे हुए कई कैंडिडेट आपने फिर से मैदान में उतारे हैं।
ऐसा है, पिछला चुनाव तो एक एक्सेप्शनल चुनाव था, इसलिए स्वाभाविक रूप से हमें तीन सीटें मिली थी, तो 67 की संख्या हारने वालों की थी पिछले टाइम पर वो एक एक्सेप्शनल चुनाव छोड़ा तो आज तक दिल्ली के चुनाव में बहुत साइजेबल हमारी संख्या रही है, कई बार हमने राज भी किया है। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि दिल्ली में और जिस प्रकार का पाँच साल का काम हुआ है इससे लोग नाराज हैं, लो, लोगों को दूसरा कोई रास्ता नहीं है। हाँ,
तो अब की बार BJP कितने पार?
हम निश्चित रूप से दिल्ली में सत्ता में आएंगे।
महिला उम्मीदवार काफ़ी कम देखे जा रहे हैं आपकी इस लिस्ट में, जबकि भाजपा कहती है कि महिलाओं को प्रोत्साहित करना चाहिए।
यह सही है कि महिलाओं को जितना प्रतिनिधित्व देना चाहिए इस बार भी हम दे नहीं पाए हैं, पर मुझे ऐसा लगता है कि महिलाओं का प्रतिनिधित्व इस प्रकार का देने की शुरुआत भी हमारी पार्टी ने की है। पार्टी के अलग अलग पदों पर भी बहुत महिलाएं हैं और बहुत कार्यक्षम महिलाएं आज पार्टी में वर्क, वर्किंग में भी है। हम अभी सात महिलाओं को उतार सके।
दिल्ली के अंदर अरविंद केजरीवाल के सामने चुनाव कौन लड़ेगा, एक बड़ा सवाल था, पूरी दिल्ली की नज़र इस पर थी। आपने आखिर में सुनील यादव को टिकट दे दी है। आपको लगता है कि भाजपा के पास चेहरों की कमी थी, इसलिए जो एक क्षेत्रीय चेहरा था उसको मौका दिया गया है?
ऐसा है, सुनील यादव हमारे पूर्वांचली युवा नेता है, दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष है। इसके पहले आम आदमी से गए पांच वर्ष जो जो भी अलग अलग आंदोलन हुए, संघर्ष हुए, उसका नेतृत्व उन्होंने किया। पंजाब में हो, गोवा में हो, हरियाणा में हो, आम आदमी पार्टी के खिलाफ प्रचार करने के लिए वो वहां गए थे और ये उनकी सबसे बड़ी विशेषता, वो इस कॉन्स्टिट्यूंसी में रहते हैं। आज इस कॉन्स्टिट्यूंसी की अवस्था ये है कि उनको सीएम छोड़ो, यहाँ के एमएलए को मिलने के लिए वह सिविल लाइन जाना पड़ता है। तो लोगों को इजीली अवेलेबल, एक्सेसिबल एक जमीनी चेहरा हमने इस निमित्त से उतारा है जो जुझारू है, युवा है और निश्चित रूप से वो अच्छी फाइट देंगे।
लेकिन आम आदमी पार्टी कहती है कि कोई चुनाव लड़ना ही नहीं चाहता था, आपके पास तो चेहरे ही नहीं थे नई दिल्ली पे खड़ा करने के लिए, तो आपने बलि का बकरा बनाया लास्ट में।
ऐसा बोलने से काम नहीं चलता। सातों जब सांसद हम यहाँ पर जीतते हैं, तीनों मेयर हमारे हैं, तीनों एमसीडी भारतीय जनता पार्टी ने जीती है, तो मुझे नहीं लगता हमारी तो केडर पार्टी है, कार्यकर्ताओं की कहाँ कमी।
सीएम चेहरे पर अभी भी सस्पेंस है, आप लोगों ने आखिर तक सीएम चेहरा डिक्लेयर नहीं किया।
कई प्रदेशों में हमने इसे प्रयोग किया है इसके पहले, पिछले साल पिछले टाइम के महाराष्ट्र चुनाव में नहीं किया था, हरियाणा के चुनाव में नहीं किया था। तो हर साल पार्लियामेंट्री पार्टी वहां के स्थिति के अनुसार उसका निर्णय लेती है, चेहरों की कोई कमी है ऐसी कोई बात नहीं।
पहले लग रहा था कि MANOJ TIWARI भी चुनाव लड़ सकते हैं और जिस तरह से एक कार्यक्रम में अमित शाह जी ने कहा था कि प्रवेश वर्मा आम आदमी पार्टी के हर सवाल का जवाब देने के लिए काफ़ी हैं, तो उनकी भी दावेदारी मानी जा रही थी कि कहीं ना कहीं दिल्ली में चुनाव लड़ेंगे, लेकिन बड़े चेहरे मैदान में नजर नहीं आए इस बारी।
ऐसा है, हर टाइम केजरीवाल जी अमित शाह जी को पुकारे, नरेंद्र मोदी जी को पुकारे, साढ़े चार साल तो मोदी जी को गाली गलौज करने में उन्होंने खर्च किया। जो कुछ पॉपुलर घोषणाएं की है वो अभी छः तीन महीने की, चार महीने की उपलब्धि है। तो इसलिए हर टाइम बड़ों को पुकारने के लिए हमारे तो यही प्रतिनिधि आपके लिए पर्याप्त है, ये उनका कहने का स्पिरिट है, उसी प्रकार से उसको लेना चाहिए।
आप लोग 22 साल से सत्ता से दूर हैं दिल्ली की। 5 साल जब पहले चुनाव दिल्ली में हुए थे तब आपकी 3 सीटें आई थी। 5 सालों में आपने ऐसा क्या काम कर दिया कि अब आप लोग बहुत कॉन्फिडेंट हैं कि दिल्ली में इस बार आप लोग जीत जाएंगे?
दिल्ली में सबसे बहुत बड़ा निर्णय केंद्र सरकार ने अगर कोई किया है तो ये अनधिकृत कॉलोनी को मालिकाना हक देने का काम हमने किया, जिसके लाभान्वित 40 से 50 लाख लोग और 10 लाख परिवार है। 1731 कॉलोनियों को हमने अधिकृत किया। आज तक शीला दीक्षित ने भी इस पे राजनीति की, आम आदमी पार्टी ने पाँच साल तो लटका के रखा और अभी भी केंद्र सरकार से 2021 में हम प्रस्ताव आपको देंगे ये कहा। आखिर सबको साइड में रख के डीडीए का माध्यम बनाकर केंद्र सरकार ने उनको जो अधिकृत देने का काम शुरू किया, इससे मालिकाना हक देने का काम शुरू हो गया है और मालिकाना रजिस्ट्री होने के बाद उन पर लोन भी लोगों को मिल रहा है। इसके पहले हमारे सांसद हो, हमारे निगम पार्षद हो, अपने अनधिकृत कॉलोनी पर खर्चा नहीं कर सकते थे, वो कर रहे हैं। लोगों के जीवन में ये बहुत बड़ा विकास आएगा। दूसरा विषय झुग्गी झोपड़ी में, जहां झुग्गी वही मकान, यह केंद्र सरकार का कार्यक्रम हम दिल्ली में क्रियान्वयन करना शुरू कर दिया है। कई उसके बातें अभी शुरू हो गई। 2022 तक दिल्ली में एक भी झुग्गी नहीं रहेगी, यह मोदी जी का संकल्प है। तो मुझे ऐसा लगता है कि दिल्ली के लिए बहुत कुछ हमने करा है।
आप कहते हैं कि आपने कॉलोनियों के लिए काम किया, इस आधार पर आपको वोट पड़ेगा, लेकिन आम आदमी पार्टी कहती है आपने फर्जी प्रोविजनल सर्टिफिकेट बांटे हैं, लैंड यूज़ चेंज किया गया है।
मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे झूठे और ऐसे आरोपों में कोई तथ्यता बची नहीं है। रजिस्ट्री ऑलरेडी, वो हम जब रजिस्ट्री कर नहीं रहे थे तब उन्होंने कहा कि रजिस्ट्री होगी नहीं। रजिस्ट्री देना शुरू किया तो बोले एक्चुअल स्टैंप आपके नाम से नहीं होगा। उसके बाद बोले आपको लोन नहीं मिलेगा। अब तो ये शुरू, शुरू हो गया, अब प्रक्रिया शुरू हो गई और बहुत गति से आज तक एक लाख अस्सी हजार लोगों ने अपनी रजिस्ट्री कर दी है। लोगों को भरोसा है, मोदी जी जो बोलते हैं वही करते हैं, जो करते हैं उतनी बात बोलते हैं।
श्याम जी, आपको क्या लगता है दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी कहाँ पर फेल रही?
दिल्ली में मुख्यतः जो सत्तर वादे उन्होंने किए थे, आम आदमी पार्टी जिसके कारण शुरू हुई, उनका एक भी सहयोगी उनके साथ नहीं है। अकेले सिंगल मैन पार्टी केजरीवाल की काम कर रही है। हम करें सो कायदा है। जो जो वादे किए थे, मैं आपको शिक्षा क्षेत्र का बता सकता हूं। बीस सौ पंद्रह में वो जब सत्ता में आए तब जितने विद्यार्थी वहां पर थे उसमें कई लाख लोगों का ड्रॉप आउट हो गया है। वहां का दसवीं का जो रिजल्ट आता है वो सरकारी रिजल्ट 99.2% आता है, इनका 71% आता है। तो केवल पब्लिसिटी करके कभी काम चलता है क्या? 500 स्कूल नए खोलने वाले थे, 20 नए कॉलेज खोलने वाले थे, एक लास्ट कॉलेज दिल्ली में खुला है साहब सिंह वर्मा जब मुख्यमंत्री थे, उसके बाद दिल्ली में कॉलेज नहीं खुला। दिल्ली में अटल आयुष्मान योजना वो एप्लीके क्रियान्वित नहीं कर रहे हैं, क्यों? इसका श्रेय मोदी जी को मिलेगा। और लोगों को मोहल्ला क्लिनिक बता रहे हैं, जब मोहल्ला क्लिनिक की स्थिति अच्छी नहीं है, वहाँ डॉक्टर नहीं है, वहाँ दवाई नहीं मिलती, और अपने और अपने मित्र परिवारों के, मंत्रियों के परिवारों के रिश्तेदार विदेशों में इलाज कराने जाते, जिसका खर्चा सरकार के 50 लाख रुपए खर्चा होता है।
दलित चार विद्यार्थियों को केवल उच्च शिक्षा के लिए लोन मिला है और उसमें करोड़ों रुपए पब्लिसिटी के लिए खर्च हो रहा है। दिल्ली प्रदूषण में है, दिल्ली जैसी राजधानी यहाँ के बच्चों को पंद्रह दिन घर में रखना पड़ता है और ये कह रहे कि यहाँ प्रदूषण कम हो गया, अगर कम हो गया तो पचास लाख मास्क बांटे, ये क्यों, ये क्यों कह रहे हैं? और पचास लाख मास्क दिल्ली के हर चौथे आदमी को मास्क मिलने चाहिए था। इतना बड़ा करप्शन, केवल एक आध स्मार्ट क्लासरूम बनाकर पूरे आपने नए स्कूल खोले, इस प्रकार की आप पब्लिसिटी कर रहे हैं।
नहीं, वो ये भी कहते हैं कि अस्पतालों में दवाई मुफ्त मिल रही है, दिल्ली के श्रवण कुमार भी हैं, तीर्थ यात्रा भी फ्री हो रही है, बसें भी फ्री कर दी गई है।
मैंने तो अभी तक 21 सभाओं में लोगों को हाथ ऊपर करके पूछा है कितने लोग तीर्थाटन करने के लिए जाके आए सरकारी माध्यम से, तो एक भी हाथ खड़ा नहीं होता है। कई हजार, डेढ़ हजार लोगों को अलग-अलग यात्राएं हुई है और पब्लिसिटी पे खर्चा करोड़ों रुपया हो रहा है। इस सरकार का सबसे बड़ी बात अगर कोई होगी तो 700 करोड़ रुपया खर्चा, जो शीला दीक्षित का खर्चा था 30 करोड़ रुपया। तो ये पब्लिसिटी से कभी आपका परफॉर्मेंस बदलेगा क्या?
आप ये कहते हैं कि आयुष्मान योजना दिल्ली में लागू नहीं हो पाई, जिस वजह से दिल्ली के लोगों का नुकसान हुआ, लेकिन आम आदमी पार्टी कहती है कि आयुष्मान योजना का लाभ उस आदमी को भी नहीं मिलेगा जिसके पास मोबाइल फ़ोन तक जैसी बेसिक चीज़ होगी। ऐसा कुछ है क्या इस योजना में, या आप लोग इस योजना का प्रचार सही से दिल्ली में कर नहीं पाए?
हमारे तो कई प्रदेशों ने, उत्तराखंड का मैं प्रभारी हूँ, उत्तराखंड ने वहाँ तो एक भी आदमी नहीं बचाया, वहाँ का हर आदमी अटल आयुष्मान का लाभार्थी है। वहाँ कोई हमने क्राइटेरिया नहीं रखा और पूरे देश में जो क्राइटेरिया बना है बेसिकली पहले उनके लिए तो दो, जो उनके लिए जिनके लिए आवश्यक है, बिलो पॉवर्टी लाइन के जो लोग हैं उनको आप दे नहीं रहे और इस प्रकार के बहाने बना रहे। दिल्ली की में आवश्यकता नहीं है, आपने एक भी बेड नहीं बढ़ाया, आपने नया अस्पताल नहीं खोला और केवल मोहल्ला क्लिनिक के माध्यम से पूरी समस्या अगर ख-, हल हो गई, इस प्रकार की बातें करते हैं तो ये जनता में ध्यान में नहीं आता है।
आपको क्या लगता है कि जो सीएए कानून है और जो दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में प्रदर्शन हो रहे हैं, खासतौर पर जामिया में कभी प्रदर्शन हो जाते हैं, कभी जेएनयू में, झील खुरंजा हो, सीलमपुर हो, इसका असर क्या दिल्ली के चुनावों पर पड़ेगा?
निश्चित रूप से पड़ेगा। दिल्ली सबसे बड़े ज़्यादा पॉलिटिकल अलर्ट शहर है। ये सीए, सीएए का माध्यम बनाकर केजरीवाल जी और उनके पार्टी ने जो रोल किया है वो दिल्ली वाले कभी भूल नहीं सकते। उनके विधायकों ने, अमानतुल्लाह खान ने जिस प्रकार के भाषण दिए, उसके बाद वहाँ जिस प्रकार का दंगा भड़काने का काम किया, आग लगाने का काम किया, बाद में उनके एमएलए जो दंगाई लोग हैं उनको जमानतें देने के लिए कोर्ट में लोगों ने देखे, और जो दंगाई इस प्रकार से जेल में है उनको पाँच-पाँच लाख रुपए का पारितोषिक सरकारी, अ, इनाम जब घोषित किया गया, ये दिल्ली की जनता देख रही है। दिल्ली की जनता ने देखा कि अपना मुख्यमंत्री सर्जिकल स्ट्राइक का सबूत मांगता है। दिल्ली की जनता ने देखा कन्हैया पर दोषारोप होने के बावजूद उस पर केस नहीं हो रहा, क्यों? सरकार ने उसका रिकमेंडेशन एंडोर्स नहीं किया है, इसलिए अभी तक वो देशद्रोह करने वाला कन्हैया पर केस नहीं हो रही। दिल्ली का मुख्यमंत्री जेएनयू में भारत माता की हत्या करने वाले टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ खड़ा दिखा है लोगों ने। इन सब बातों का परिणाम निश्चित रूप से दिल्ली की जनता पर होने वाला है।
तो क्या इसीलिए आपने किसी मुस्लिम चेहरे को इस बार मैदान में नहीं उतारा, क्योंकि आपको लगता है कि दिल्ली में जिस तरह से प्रदर्शन हो रहे हैं ऐसे में इनको टिकट देना आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा?
ये कोई बात नहीं है। आखिर चुनाव में जीत के कौन आएगा इस पर टिकट दिया जाता है, जीतने के लिए दिया जाता है। उस प्रकार के चेहरा हमारे पास नहीं था, इसलिए हमने जीतने के हिसाब से चुनाव लड़ रहे तो हमने उस नहीं उतारा, उसमें कोई बात नहीं। बहुत ही सोचने समझने वाले मुस्लिम लोग आज हमारे वोटर बन रहे हैं।
आपको लगता है कि आप अकालियों को भी समझा नहीं पाए? आपकी काफ़ी पुरानी दोस्ती थी, पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही दोस्ती, वो भी दिल्ली में आपसे कोई गठबंधन में नहीं है।
इसके पहले अभी जो हमारा हरियाणा का चुनाव हुआ वहाँ भी अकाली दल अलग लड़ा, हम अलग लड़े। सीएए के कानून के विषय में उनका जो मत है उससे हम असहमत हैं और वो विषय हमारा राजनीति का विषय नहीं, वो हमारा सैद्धांतिक विषय है। इस विषय में हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। आखिर इस ग-, इसलिए इस बार के गठबंधन में वो रहे या ना रहे, सीएए के विषय में हम एक इंच भी पीछे नहीं जाएंगे। ये पार्टी की भूमिका रही, इसलिए वो हमारे साथ नहीं लड़ रहे और उन्होंने चुनाव लड़ना भी छोड़ दिया है।
जी, अ, एक सवाल ये है कि आप जेडीयू से भी गठबंधन कर रहे हैं, तो क्या ऐसी पोजीशन में है भाजपा कि दूसरी पार्टी से अलायंस करना पड़ रहा है?
ऐसा है, जेडीयू हो, ए, लो, लोजपा हो, ये सब हमारी एनडीए के पार्ट है।
एलजेपी को भी आप एक सीट दे रहे हैं।
उन्होंने इच्छा व्यक्त की कि दिल्ली में हमारा भी कुछ वोट बैंक है, हम भी आपके साथ आना चाहते हैं। हम तो सबको साथ ले जाने में हमारी क्षमता है, हम आज तक वही प्रूव किया है कि हम सबको साथ ले जाके ले जा सकते हैं। तो हमने दो सीटें जेडीयू को दी है, एक सीट लोजपा को दी है।
और श्याम जी, क्योंकि आप लंबे समय से दिल्ली की सत्ता में नहीं है, तो ऐसे में क्या माना जाए, दिल्ली का जो चुनाव है राष्ट्रीय मुद्दों पर होगा या चुनावों में कहीं हिंदुत्व का भी असर दिखेगा इस बारी?
मुझे लगता है दोनों विषयों का रहेगा। नेशनल मुद्दे तो आएंगे ही आएंगे, उसके साथ साथ लोकल मुद्दे भी आएंगे। गए पाँच साल में एक रुपए का भी इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा नहीं है। हमने eastern western express peripheral highway बना दिया, उसके कारण कितना प्रदूषण कम हुआ है, कितने व्हीकल्स बाहर से जा रहे हैं मालूम है। एक भी फ्लाईओवर बना नहीं, एक ही अंडरपास बना नहीं। इस प्रकार का काम गए पाँच साल में दिल्ली में हुआ नहीं है। जनता इसको भी सोच रही है। पानी अशुद्ध मिल रहा है यहाँ पे। पूरे ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने ये घोषित किया, छत्तीस राज्य है केंद्र शासित प्रदेश पकड़ के, दिल्ली का पानी छत्तीसवें क्रमांक पे आता है। इतना घटिया पानी यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ का विकास के बारे में सब मूल्यांकों में दिल्ली पीछे जा रही है, पर केवल पब्लिसिटी चल रही है कि ये कर रहे वो कर रहे। मुझे ऐसा लगता है कि दिल्ली की जनता इन सब बातों का विचार जरूर करेगी।
क्या अपने एमसीडी के काम आप लोगों को बताएंगे? दिल्ली में एमसीडी में आपकी सरकार है,
निश्चित रूप से आज तक दिल्ली में ऐसा कभी नहीं हुआ था कि एमसीडी के लोग अपने सफाई कर्मचारियों का पेमेंट जो राज्य सरकार का लायबिलिटी होती है वो भी टाइम पे दे नहीं रहे। क्यों? तो तीनों एमसीडी में उनका राज नहीं है। इसके पहले भी दिल्ली में ऐसा हुआ है कि भाई एमसीडी में राज किसका है और सरकार किसकी है। Congress थी सरकार तब भी हमारा काम चलता था। कई बार Congress का राज यहाँ पर है और केंद्र में हमारी अटल जी की सरकार थी, शीला दीक्षित, दोनों में काम चलता था। केवल एक द्वेषपूर्ण राजनीति करने के लिए, हमारे लोगों को एक्सपोज करने के लिए कई हजार करोड़ रुपए इन्होंने टाइम पे दिए नहीं है। आज भी वो बकाया पैसा है। ये सब जनता समझती है। जो भी क्षमता से हमारे लोग काम कर सकते हैं, तीनों कॉर्पोरेशन में हमारे लोगों का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस।
Congress को लेकर क्या सोचते हैं आप लोग? दिल्ली में Congress कहाँ पर खड़ी है?
पिछले टाइम तो Congress का एक जमानत बच सकी थी दिल्ली में, पर Congress ने और आम आदमी पार्टी ने गठबंधन कर लिया था मोदी जी को रोकने के लिए, इसलिए पिछले टाइम का चुनाव था। इस बार मुझे ऐसा लगता है कि कई जगह पे Congress दिख रही है, अब आने वाले दिनों में दिखेगा Congress सही रूप से उतरती है या जनता ने पूरा पूरी तरह से Congress को नकारा है।
क्या आप लोग पर्दे के पीछे से इनके साथ हैं, ऐसा आम आदमी पार्टी भी कह रही है?
आम आदमी पार्टी क्या कहती है इसका कोई अर्थ नहीं है। हम चुनाव जीतने के लिए मैदान में उतरे हैं, बहुत अच्छे उम्मीदवारों की संख्या हमने दी है, हमारा मैनिफेस्टो अभी कई दिनों में आ रहा है। हमने आम आदमी पार्टी पर दोषारोप भी हमारा दोष पत्र जारी किया है। यहाँ के सिख कम्युनिटी ने पहली बार इसका एहसास हुआ है कि 84 के संहार में जो जो लोग दोषी थे उनको सजा मिलने का काम शुरू हो गया है और इन सब बातों के आधार पर निश्चित रूप से दिल्ली में हमारे अनुकूल माहौल बन रहा है।
एक श्याम जी, दिल्ली के अंदर कहीं ना कहीं सब्सिडी और फ्री एक लगता है कि आपको चुनावों में मैंडेटरी होता जा रहा है। आम आदमी पार्टी के बाद Congress ने भी कहा कि हम 600 यूनिट बिजली फ्री, पानी पर कैशबैक, शीला पेंशन योजना के नाम पर पाँच हज़ार रुपये। आपको लगता है मैंडेटरी अब होता जा रहा है, अगर चुनाव में खड़ा होना है, खुद की पहचान बनानी है तो?
ऐसा है, केंद्र सरकार भी हर योजना के पीछे गरीब लोगों की चिंता करती है। गरीब लोगों के घर में गैस के चूल्हे पहुंचाने का काम हमने किया। जहां झुग्गी वही मकान में हमने साढ़े तेरह लाख रुपए उनको बेनिफिट दे रहे हैं उनके दो कमरे के फ्लैट के लिए। ये कितने लाख शौचालय हमने दिल्ली में बनाए हैं। ये सब बातें केंद्र सरकार गरीब आदमी को राहत देने के लिए कर रही है। आने वाले दिनों में भी गरीब के जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा राहत मिले, आसानी मिले, इस प्रकार की सरकार का काम तो होना ही चाहिए।
आप दिल्ली के प्रभारी हैं तो क्या माना जाए दिल्ली में आप लोग किस चीज़ में सब्सिडी देने वाली हैं, क्या आपकी तरफ से फ्री होने वाला है?
मैंने ये कहा कि हमारा केंद्र बिंदु अंतिम और अंतिम आदमी है। हमारी केंद्र सरकार ने पहली बार बारह रुपए का इंश्योरेंस लोगों को इंट्रोड्यूस किया। हमने पहली बार लोगों के खाते खुलवाए, हमने पहली बार करप्शन मुक्त सरकार लोगों को बताई, डायरेक्ट पैसा लोगों के अकाउंट में ट्रांसफर हो रहा है। तो ये सब बातें हम छोटे आदमी को ध्यान में रखते हुए करते हैं। उनकी सुविधा, उनके सुविधा होना उनके लिए हमारे लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। ऐसी सब बातें हम जरूर करेंगे।
सर, चुनावी प्रचार की क्या तैयारी है? आप लोग दिल्ली में कैसे चुनाव प्रचार करेंगे अपना? क्या पीएम मोदी भी रहेंगे रैलियों में?
दिल्ली देश की राजधानी, यहाँ सब प्रदेशों का प्रतिनिधित्व होता है। आने वाले दिनों में हमारे कार्यकर्ताओं का केडर वर्क सबसे बड़ा है दिल्ली में, तो वो उस कार्यकर्ताओं के आधार पर मोहल्ला मीटिंग करके छोटी-छोटी मीटिंगों के आधार पर हम कार्यकर्ताओं से, जनता से संपर्क करेंगे और हमारे सब बड़े-बड़े नेता इन सब मीटिंगों में जाएंगे। मोदी जी की तो रैली जरूर होगी, अमित शाह जी की भी रैली होगी, पर उसके साथ-साथ दिल्ली के हमारे सभी नेता, हमारे सांसद लोग ऐसे गली-गलियों में जाके ऐसे मोहल्ला मीटिंग्स करेंगे और उसकी यंत्रणा भी हमारी कल परसों से शुरू हो जाएगी।
आप दिल्ली के प्रभारी हैं, दिल्ली में आपका खुद का योगदान क्या रहा? अगर आपका टेन्योर देखते हैं हम लोग तो आपने कैसे मजबूत किया पार्टी को, संगठन को?
ऐसा है, दिल्ली और उत्तराखंड दोनों राज्य मेरे पास है।
दोनों राज्यों की 100 परसेंट सीटें लोकसभा में हम जीते, उत्तराखंड की भी जीते, यहाँ की भी जीते, उसके पहले मैं हिमाचल का भी प्रभारी था, वहाँ की भी जीते। उत्तराखंड में सत्तर में से सत्तावन सीटें हमारी आई है। यहाँ के तीनों कारपोरेशंस में हमारे कार्यकाल में हमारी सरकार आई है। और पिछले टाइम का एक चुनाव छोड़ा तो उसके पहले भी बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस सीटें हमारी आती रही है और पाँच साल तो हमने राज भी किया है। तो इन सब बातों का आधार लेके दिल्ली की जनता में हमारी बहुत अच्छी पैठ है और हमारी पार्टी तो लीडर के साथ साथ केडर के आधार पर जानी जाती है। बहुत अच्छा केडर का नेटवर्क पंद्रह हजार बूथों पर हमारे आज कार्यकर्ता खड़े हैं। उन कार्यकर्ताओं का ही चिन्हित कार्यकर्ताओं का सम्मेलन हमने अभी इंदिरा गांधी स्टेडियम में किया, जिसको अमित शाह जी ने एड्रेस किया था। तो उससे लोगों ने प्रेरणा लेकर पूरी तरह से जोर शोर से लोगों ने काम शुरू किया है और निश्चित रूप से हम केडर के माध्यम से ये चुनाव जीतेंगे।
आप भले ही दिल्ली में काम कर रहे हो, लेकिन संगठन पे अगर हम नज़र डालते हैं तो संगठन में कहीं ना कहीं बिखराव दिखता है, खासतौर पे दिल्ली BJP संगठन में। एक धड़ा है जो विजय गोयल के साथ है, एक धड़ा प्रवेश वर्मा का है, कहीं MANOJ TIWARI अलग है। तो क्या लगता है यहाँ पर ग्रिप नहीं बन पाई?
मुझे ऐसा नहीं लगता। बाहर जितना परसेप्शन जिस प्रकार का पार्टी के अंदरूनी बातों का है, ऐसा विषय है नहीं। भारतीय जनता पार्टी ये डेमोक्रेटिक पार्टी है, सबको साथ लेकर चलती है। ये कोई सिंगल मैन तो पार्टी है नहीं और ये कोई एक परिवार पार्टी नहीं चलाता। तो स्वाभाविक रूप से पार्टी के आंतरिक लोकतंत्र में कई बार असहमति हो सकती है, पर ऐसी कोई गुटबाजी का वहां पर कोई स्थान नहीं है और गुटबाजी पार्टी में चलती भी नहीं है।
आम आदमी पार्टी कहती है कि इस बार चुनाव काम के आधार पर होगा, आपका आधार क्या होगा?
निश्चित रूप से काम के आधार पर ही हम लोगों के सामने जाएंगे। इनके ना किए हुए काम और जैसे काम किए उसमें क्या-क्या करप्शन है, सत्तर में से इनके सिक्सटी सेवन में से फोर्टी वन विधायकों पर कुछ ना कुछ एफ I R दाखिल है कि कोई कन्विक्टेड हुए हैं, उनको तो कई अपने एम एल ए बदलने भी पड़े हैं। तो ये सब बातें हम लोगों के सामने ले जाएंगे। सादगी शुचिता वाली बात करने वाली सरकार, इन्होंने बंगला लिया, गाड़ी ली, सब फैसिलिटी ली और सब प्रकार का जैसे शोषण होता है दिल्ली का, वो सब शोषण इनके कार्यकाल में हुआ है।
एक आखिरी सवाल श्याम जी, आम आदमी पार्टी लगातार कह रही है कि अगर हम लोग सत्ता से बाहर गए और BJP सत्ता में आई तो दिल्ली के लोगों को मिलने वाली सब्सिडी बंद हो जाएगी और जो मुफ्त की स्कीम्स है वो भी बंद हो जाएगी।
ऐसा है, कोई भी लोक कल्याणकारी सरकार जनता के हित का ही विचार करती है। जनता को जो जो राहत मिल, मिल सके वो ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश होनी चाहिए। जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, हमारी पार्टी की इमेज भी, हमारी नीति भी और हमारी नीयत भी गरीबों का कल्याण करने की है। मोदी जी का उस विषय में जो इमेज बनी है पूरे देश में, वो ही सार्थक रहेगी और दिल्ली की जनता को राहत देने में हम यशस्वी होंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। ये थे दिल्ली BJP प्रभारी श्याम जाजू। दिल्ली के अंदर 70 सीटों को जीतने के लिए भाजपा बहुत मेहनत कर रही है। 22 सालों से दिल्ली की सत्ता से दूर है और ऐसे में देखना यही है कि क्या इस बार 22 सालों का भाजपा का वनवास दिल्ली के अंदर खत्म हो पाएगा या नहीं। फिलहाल इस पेशकश में इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।